Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन देता है, लेकिन साथ ही साथ ये भी प्रयास करता है कि आपको जितना भी कंटेंट दिया जाए, जो भी वीडियोस आपको प्रोवाइड करे जा रहे हैं, उसमें टीचर्स भी आपको बहुत अच्छे से समझाते हैं। तो सिर्फ ये नहीं है कि आपको फ्री में मिल रहा है, तो साथ ही साथ कंटेंट भी आपको क्वालिटी का ही मिल रहा है। टीचर्स एकदम एफर्ट से हर एक चीज़ बारीकी से आपको समझाते हैं ताकि आपके कोई भी डाउट्स नहीं रहे, और वो भी ये सब आपको फ्री में दे रहे हैं, तो इनका लाभ उठाइए, क्योंकि पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है जो हमारा भविष्य का निर्माण में नींव का काम करती है। तो इसको आपको बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से करना है, है ना। और चलिए आज भी हम जो आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं ना, ये भी आपका फ्री है। आज का वीडियो है class 9th Hindi course B के लिए। आप सभी को पता है कि नाइन्थ से हमारे दो कोर्स स्टार्ट होते हैं। अभी तक आपने पढ़े थे, एट्थ में आप हिंदी पढ़ते थे, लेकिन अब दो कोर्स चलते हैं। ये कोर्स डिपेंड करते हैं आपके स्कूल पे कि आपका स्कूल कौन सा कोर्स ऑप्ट कर रहा है। तो आपके यहाँ अगर कोर्स ए पढ़ाया जाता है तो आपके यहाँ बुक चल रही होगी क्षितिज और कृतिका भाग एक। अगर आपके पास में course b है तो आपके पास दो बुक्स चलेंगी, स्पर्श भाग एक और संचयन भाग एक। तो ये बुक्स अभी तक आपने पढ़ी हुई हैं। हम्म? तो आज जो हम करा रहे हैं वो हमारी बुक है स्पर्श भाग एक के गद्य खंड में। अब ये बुक भी हमारे दो खंडों में विभक्त है, एक है गद्य खंड और दूसरा है काव्य खंड। तो आज जो हम करा रहे हैं वो है हमारे गद्य खंड का पांचवा अध्याय, shukra taare ke samaan. ये पाठ हमारे सामने रखा है स्वामी आनंद जी ने। इसमें हमें ये समझाया गया है कि जिस तरीके से चांद का जो साथी होता है वो शुक्र तारा होता है, हम लोग आसमान में देखते हैं ना, उसी तरीके से यहाँ पर चांद जो है वो गांधी जी थे और उनके समान, उनके एकदम जो है साथ साथ चलते थे उनके निजी सचिव महादेव भाई। तो उनके बारे में यहाँ पर महादेव भाई को शुक्र तारा बोला गया है और उन्हीं के व्यक्तित्व के बारे में इस पाठ में हमें बताया गया था। तो पाठ हमने पूरी तरीके से पढ़ा हुआ है। हमने इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन, ncert सोल्यूशन, एमसीक्यूज और कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो आज क्या कर रहे हैं, आज हम कर रहे हैं most important questions, यानी कि एग्जाम या टेस्ट में ऐसे क्वेश्चंस जो हमसे इस चैप्टर से पूछे जा सकते हैं, आज हम उनको लेकर आए हैं। तो ये चैप्टर जो हमने अभी तक ncert में किए हैं, ncert सॉल्यूशंस के जो हमने क्वेश्चंस किए हैं, ये वो बिल्कुल नहीं है, पार्ट से संबंधित है लेकिन अलग से लिए गए हैं। तो बहुत ध्यान से देखिएगा इनको और पढ़िएगा, जो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके टेस्ट और एग्जाम्स के दौरान में।
पहला प्रश्न है, शीर्षक shukra taare ke samaan की उपमेयता को स्पष्ट कीजिए। अब यहाँ पर उपमा, उपमेय दी गई है महादेव भाई से को शुक्र तारे की उपमा दी गई है। तो अब वो जो उपमा दी गई है हमें इसको स्पष्ट करना है, क्या ये बिल्कुल सही है। अच्छा, ये क्वेश्चन अब आपको दो तरीके से और पूछा जा सकता है। जैसे एक तो ये उपमेयता स्पष्ट कीजिए, दूसरा ये दे सकते हैं कि इस पाठ के शीर्षक की सार्थकता को स्पष्ट कीजिए। जो इसमें जो शीर्षक लिया गया है क्या ये पूरी तरीके से सटीक है इस पाठ के लिए या नहीं है, या आप कुछ और सजेस्ट करना चाहेंगे, तो इस तरीके से भी वो पूछा जा सकता है। तो देखिए इसको कैसे लिखेंगे। shukra taare ke samaan निबंध के लेखक ने शुक्रतारे से गांधी जी के सचिव महादेव भाई देसाई की तुलना की है। वे अपने व्यस्ततम जीवन काल में भी अपने नियमित कार्यकलापों को करते रहे। अंतोगत्वा उनका अकाल निधन हो गया। ठीक उसी प्रकार जैसे आकाश में अपनी आभा प्रभा बिखेरते हुए घंटे दो घंटे में शुक्र तारा अस्त हो जाता है, इसी अल्पकालीन तीक्ष्ण आभा के बिंदु पर शुक्र तारा एक महादेव भाई की तो, के बीच तुलना की गई है। तो अब देखिए, अगर आप आसमान में देखेंगे तो शुक्र तारा हमें रात में बहुत कम देर के लिए, घंटे दो घंटे के लिए दिखाई देता है, मगर चांद के साथ ही रहता है। तो उसी तरीके से यहाँ पर बताया गया है कि जिस प्रकार शुक्र तारा थोड़े से ही समय के लिए आसमान में दिखता है और अपनी प्रबल दावेदारी आकाश के ऊपर साबित करके चला जाता है, उसी तरीके से जो महादेव देसाई जी हैं वो क्या रहते थे, वो गांधी जी के साथ रहते थे। अपने व्यस्ततम एकदम पूरा, मतलब उनका बहुत बिजी शेड्यूल होता था, उनका व्यक्तित्व ऐसा था कि बहुत ज़्यादा बिजी रहते थे। उसके बावजूद भी वो अपने सभी कामों को बड़ी दक्षता के साथ पूर्ण करते थे। तो जैसे शुक्र तारा है थोड़े से ही समय में अपनी आभा बिखेरता है, उसी तरह महादेव भाई ने भी अपने कम जीवन काल में ही बहुत ही अच्छा अपना एक प्रबल व्यक्तित्व जो है वो लोगों के सामने प्रस्तुत किया था। क्योंकि उनकी मृत्यु भी बहुत जल्द हो गई, अकाल मृत्यु बोली जाती है उसको, जो मृत्यु समय से पूर्व हो जाए, तो इसलिए उनको बोला गया कि वो शुक्र तारे के समान है। तो इसलिए जो उपमेयता दी गई है शुक्र तारे की महादेव भाई को, वो बिल्कुल सही है, सटीक है। अब आते हैं प्रश्न संख्या दो पर। गाम क्या है, गाम देवी के मणि भवन पर कौन-कौन से लोग गांधी जी से मिलने आते थे? ये shukra taare ke samaan पाठ के आधार पर लिखिए। अब कौन-कौन लोग आते थे उनसे आपको ये बताना। देखिए, गांधी जी बहुत ही सीधे सरल व्यक्तित्व वाले व्यक्ति थे, लेकिन उनके इस सरल व्यक्ति ने ही, व्यक्तित्व ने ही उनको बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्धि दी। उनके कार्य ने, उनके दृढ़ संकल्प ने, उनके व्यक्तित्व की आभा ने बहुत से लोगों को आकर्षित किया उनसे मिलने के लिए। ये नहीं कहेंगे कि सिर्फ भारतीय भी आते थे, आप अगर देखेंगे तो ब्रिटिशर्स भी उनसे, जो हमारे ऊपर उस समय राज कर रहे थे, वो भी उनसे बड़ा ही ज़्यादा प्रभावित रहते थे।
गाम देवी के मणिभवन में ब्रिटिश शासन के अत्याचारों एवं अन्यायों से पीड़ित लोग गांधी जी से मिलने के लिए आते थे। ये पीड़ित लोग अपने ऊपर हुए अत्याचारों की कहानियां बताते थे। महादेव भाई आवश्यक होने पर आने वालों के साथ गांधी जी की मुलाकात भी करवाते थे। मिलने आने वालों में सामान्य जनता जनता के अतिरिक्त अन्य स्वतंत्रता संग्रामी, वकील, विभिन्न संवाददाता, देश विदेश के धुरंधर लोग आदि आते थे। तो अब क्या होता था, अंग्रेजी शासन था, सब लोग बहुत ज़्यादा दुखित थे उनके अत्याचारों से। तो अब होता ना कि हमारी बात कोई सुने, तो उन्हें गांधी जी ऐसे लगते थे कि हम जाके उनको बता दें तो शायद हमारा दुख या दर्द तकलीफ जो है वो कम भी होगा। बताने कहते हैं ना, अपना दर्द दर्द बताने से कम भी होता है और अगर उसका हल मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि गांधी जी उस समय ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता के लिए संग्राम चला ही रहे थे। तो अब क्या हुआ, अब हर कोई व्यक्ति भाई जनता दरबार लगेगा, इतने सारे लोग तो गांधी जी से नहीं मुलाकात कर सकते, तो उनसे मिलने से पहले किसको मिलना पड़ता था, महादेव भाई को मिलना पड़ता था। फिर अगर समस्या बहुत ही ज़्यादा गंभीर होती थी तो उस व्यक्ति को गांधी जी से मिला दिया जाता था। तो यहाँ पर जो है गांधी जी के पास लोग पहुँचते थे, लेकिन पहले महादेव भाई से मिलते थे और फिर गांधी जी से मिलते थे। तो इसमें सिर्फ वो लोग नहीं आते थे जो भारतीय जनता ब्रिटिश शासन से प्रताड़ित थी, बल्कि और भी बहुत सारे लोग आते थे जिनमें बताया गया स्वतंत्रता सेनानी है। देश विदेश से बहुत से बड़े बड़े लोग आते थे, विभिन्न पत्र पत्रिकाओं के संवाददाता आते थे, वकील आते थे, क्योंकि भाई ये ऐसी सारी चीज़ें थी जो हम ब्रिटिश शासन से जो हम संग्राम कर रहे थे उसमें कहीं ना कहीं जो है हम कानूनी तौर से भी काम कर रहे थे, तो इसलिए वकीलों का आना भी उसमें लगा रहता था। प्रश्न संख्या तीन है, हार्नीमैन कौन थे, उनको देश निकाला देने का क्या कारण था। अब आपको बताना है कि हार्नीमैन कौन थे। तो यहाँ पर क्या है, हार्नीमैन एक साप्ताहिक यानी अंग्रेजी बम्बई क्रॉनिकल के संपादक थे। वह निर्भीकता पूर्वक समाचार पत्र का संपादन करते थे, जिसमें भारतीय नागरिकों की दुर्दशा तथा व्यथा स्पष्ट विवरण एवं टिप्पणियां होती थी, जो देश में जागरूकता तथा चेतना के प्रसार का एक असरदायी कारण था। आंदोलन की चिंगारी की आशंका सदैव बनी रहती थी। अतः अंग्रेजी सरकार ने हार्नीमैन की निर्भीकता व ईमानदारी से दुखी होकर उन्हें देश निकाला की सजा दे दी और उन्हें इंग्लैंड भेज दिया। देखिए, हार्नीमैन एक ब्रिटिशर्स थे और वो एक अंग्रेजी यानी कि ब्रिटिश शासन की जो भाषा है अंग्रेजी, उसी में एक पत्रिका निकालते थे। कौन सी? बम्बई क्रॉनिकल, इसके संपादक थे। ये तो आपने बता दिया। अब क्या था ये भाई, अगर देखो एक होता है ना कि अगर अंग्रेजों का ही अखबार था, वहीं का आदमी यानी कि ब्रिटिशर्स ही एक उसको छाप रहा था, उसका संपादक था, तो उसमें जाहिर सी बात है ब्रिटिश शासन की वाहवाही लिखनी जानी चाहिए। लेकिन यहाँ उल्टा था।
हानीमैन जी जो हैं वो भारतीयों की दुर्दशा के बारे में, उनकी तकलीफ़ों के बारे में, ब्रिटिश शासन के अत्याचारों के बारे में ये सारी चीज़ें छापते थे और वो एक निर्भीक संपा-, सम-, संपा-, संपादक थे। क्यों? क्योंकि उनको लगता था कि नहीं, जो सच है हमें वो छापना चाहिए और इस बात से जो है ब्रिटिश शासन बहुत खफा थी। अब देखिए, जब ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स का जो शासनकाल था उसमें जो है ना हमारी जो पत्रकारिता जो आज स्वतंत्र है वो पहले स्वतंत्र नहीं थी। सारे पत्र पत्रकार जो हैं वो ब्रिटिश शासन के अंडर ही आते थे। अगर उनके खिलाफ कुछ छापा जाए तो उनका प्रेस बंद कर दिया जाता था या उन लोगों को सज़ा दे दी जाती थी। लेकिन हानीमैन जो है इस चीज़ से बिल्कुल नहीं डरे। उनको बहुत डराया गया, धमकाया गया। चूंकि वो एक ब्रिटिशर्स थे इसलिए उनके ऊपर इस तरीके से वो लोग कार्रवाई भी नहीं कर सकते थे। तो अंत में आके क्या हुआ कि उन्हें यहाँ से निकाल दिया गया कि जाइए आप वापस इंग्लैंड जाइए। तो ये कारण था उनको देश निकाला देने का। प्रश्न संख्या चार है, हानीमैन ने देश निकाला की सजा का असर गांधी जी पर कैसा पड़ा? अब चूंकि वो देखिए एक तरीके से वो डायरेक्टली सपोर्ट कर रहे थे गांधी जी के आंदोलन को, तो ये बात ब्रिटिशर्स को पसंद नहीं थी। अब हानीमैन के जाने से जाहिर सी बात है गांधी जी को कुछ ना कुछ असर जरूर पड़ा होगा। वो असर क्या था देखिए, बम्बई क्रॉनिकल के संपादक हानीमैन की निर्भीकता व ईमानदारी से दुखी होकर अंग्रेजी सरकार ने उन्हें देश निकाला की सजा देते हुए इंग्लैंड भेज दिया। इससे बम्बई के तीन बड़े नेता शंकरलाल बैंकर, उमर सोबानी और जमुनादास द्वारकादास के साप्ताहिक समाचार पत्र में लिखने वालों की कमी हो गई। तब गांधी जी ने इन उनकी उनकी इच्छा के अनुरूप यंग इंडिया के संपादक का दायित्व संभाल लिया, जो उन दिनों गांधी जी की भी आवश्यकता थी। बाद में नवजीवन नामक समाचार पत्र का कार्यभार भी गांधी जी के पास ही आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या था, क्योंकि बॉम्बे क्रॉनिकल जो है वो क्या कर रही थी, वो हमारे देश में हो रहे अत्याचारों, जो भी चीज़ गलत हो रही थी उसके बारे में छाप रही थी। अब चूंकि वो पत्रिका के संपादक को इंग्लैंड भेज दिया गया तो वो पत्रिका ठप हो गई। अब क्या हुआ, अब बंबई का ही दूसरा समाचार पत्र था जिसे छाप रहे थे, छप, जिसके काम कर रहे थे शंकर लाल बैंकर, उमर सुब्बानी और जमुनादास द्वारकादास जी। इन लोगों का जो पत्र था यंग इंडिया, उसमें लिखने के लिए मतलब चीज़ें नहीं मिल रही थी, अब क्या किया जाए, तो आखिर में फिर गांधी जी ने इसके लिए कार्य करना शुरू किया। क्योंकि पहले ये जो काम गांधी जी अब करने जा रहे थे, जो लेख लिखने के लिए यंग इंडिया में दे रहे थे, पहले ये काम कौन कर रहा था, बॉम्बे क्रॉनिकल के संपादक कर रहे थे। जो चीज़ वहाँ इंग्लिश में छपती थी वो चीज़ यंग इंडिया में भी छपाई जाती थी। तो अब क्या हुआ कि ये कार्यभार किस पर आ गया, गांधी जी पर आ गया। और गांधी जी भी चाहते थे कि हम ऐसा कुछ करें। बाद में गांधी जी ने एक और जो है आपकी निकाली एक समाचार पत्र नवजीवन, और इसी का कार्यभार भी गांधी जी पर आ गया। तो देखिए यहाँ पर जैसे आजकल है, हम लोग सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, हमें हर एक खबर हमें इसके थ्रू मिल जाती है, लेकिन पहले ऐसे नहीं था। पहले जनसंपर्क का सबसे प्रबल जो जरिया था वो थे समाचार पत्र और पत्रिकाएं। इनके जरिए लोगों को जागरूक भी किया जाता था, लोगों को जानकारी भी दी जाती थी, उन्हें अवेयर किया जाता था सारी चीज़ों से। तो इसलिए इस तरह की पत्र पत्रिकाएं बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करती थी। जैसे आजकल है, हम लोग भाई फेसबुक इंस्टाग्राम पे एक्टिव रहते हैं और हमें सभी चीज़ें लगभग बहुत ही आसानी से हर एक देश विदेश की खबर मिल जाती है, लेकिन पहले ये नहीं होता था। तब ये ज़्यादा से ज़्यादा लोग समाचार पत्र या रेडियो के ज़रिए ही चीज़ों को जान पाते थे। तो रेडियो भी उस समय क्या था, वो भी ब्रिटिश शासन के अधिकार में था, तो वहाँ से भी खबरें ज़्यादा क्योंकि उनसे नहीं प्र, प्र, प्रसारित हो पाती थी कि लोग सारी चीज़ें जान पाएँ। तो इसलिए समाचार पत्र पत्रिकाओं के ज़रिए लोग ज़्यादा से ज़्यादा सही चीज़ों का जानकारी रख पाते थे। इसलिए जो है उस स्वतंत्रता जब संग्राम हो रहा था उस समय पत्र पत्रिकाओं का बहुत अहम भूमिका थी लोगों को अवेयर करने और जागरूक करने के लिए स्वतंत्रता संग्राम में। प्रश्न संख्या पांच है, उग्र और उदार देशभक्तों से क्या तात्पर्य है? shukra taare ke samaan पाठ के आधार पर बताइए। उग्र, अब उग्र का मतलब समझिएगा जो बहुत ही ज्यादा उत्तेजित होते हैं, ठीक है। उदार मतलब जो कि नम, बहुत ही नम्र स्वभाव के होते हैं, तो ये होता है उग्र और उदार। अब इन्हीं देशभक्तों से क्या तात्पर्य? जब देशभक्ति इन दो फीलिंग्स में डिवाइड होती है तो जाहिर सी बात है दो अलग-अलग चीजें निकल के हमारे सामने आएंगी, है ना। क्या देखिए, उग्र एवं उदार देशभक्तों से तात्पर्य भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान दो भिन्न प्रकार की विचारधाराओं से जुड़े देशभक्तों से है। अब यहाँ पर काम वो एक ही कर रहे हैं देश को स्वतंत्र कराने के लिए, लेकिन उनकी विचारधारा अलग है। एक की उग्र है और दूसरे की उदार है। हैं दोनों देशभक्त, हैं दोनों स्वतंत्रता संग्रामी, लेकिन यहाँ उनकी सोच और विचारों में फर्क है। स्वाधीनता संग्राम के दौरान देशभक्तों का एक वर्ग प्रार्थना पत्र, आवेदन, विनती, सत्याग्रह आदि के माध्यम से स्वतंत्रता प्राप्ति का प्रयास कर रहा था, जिसे उदार विचारधारा से जुड़ा माना गया। तो जहां पर हम बोलते थे ना कि हाँ हम चुपचाप बैठ के आंदोलन करेंगे, सत्याग्रह जिसे बोलते थे, हम करेंगे, हम आवेदन देंगे, विनती करेंगे, विनम्र निवेदन करेंगे, तो ये सब क्या थे, ये उदार थे। ये लोगों को जो है विचारों के जरिए तोड़ने की कोशिश करते थे। जबकि इसके विपरीत देशभक्तों का एक ऐसा वर्ग भी था जो आंदोलन, क्रांति, हिंसा आदि के माध्यम से ब्रिटिश शासन पर दबाव बनाकर देश को स्वतंत्र कराने का प्रयास कर रहा था। इसे उग्र विचारधारा से जुड़ा वर्ग का बोला गया। जो यह कहते थे कि तुम हमको एक मारोगे तो हम तुमको चार मारेंगे, है ना। यहाँ पर जो आंदोलन करते थे, क्रांति करते थे, बंदूक, बम, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, उनकी विचारधारा उग्र थी। अब यहाँ पर ये ये नहीं, हम जस्टिफिकेशन ये बिल्कुल भी गलत होगा कि कौन सही है कौन गलत है, दोनों अपने तरीके से लड़ रहे थे और बिल्कुल सही था दोनों का, दोनों का लड़ाई का तरीका। बस ये था कि विचारधाराओं में फर्क था, मगर दोनों का लक्ष्य एक था, भारत की स्वतंत्रता। प्रश्न संख्या छह है, गांधी जी के पास पत्र कहाँ कहाँ से और क्यों आते थे? अब गांधी जी बहुत ही फेमस व्यक्ति थे, ये हम सभी जानते हैं। तो उनके पास बहुत सारे लोग अपनी तरह तरह की बातों को बताने, आवेदन देने, बहुत सारी चीज़ों की प्रार्थनाएं करने, कई तरीके के एकदम सरकारी पत्र भी आते रहते थे। तो आपको वही बताना है कौन कौन से पत्र आते थे और कहाँ से आते थे और क्यों आते थे। गांधी जी के पास देश विदेश से के अनेक लोगों तथा संघों के पत्र आते थे। सभी प्रांतों के देशभक्त तथा क्रांतिकारी पत्रों द्वारा अपनी अपनी गतिविधियों की जानकारी गांधी जी को दिया करते थे। देश के विभिन्न भागों में अंग्रेजी सरकार से परेशान व्यक्ति गांधी जी को अपनी व्यथा सुनाते थे। गांधी जी द्वारा अनेक समाचार पत्रों का संपादन कार्य किया जाता था तथा गांधी जी एक सक्रिय आंदोलनकर्ता भी थे। अतएव गांधी जी को भिन्न विभिन्न लोगों तथा संस्थानों द्वारा पत्र लिखे जाते थे। अब क्या है, भारत के हर हर प्रांत में लगभग स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था। अब वहां मान लीजिए जैसे गांधी जी कहाँ बैठे हैं, गुजरात में बैठे हैं, तो अब आंध्र प्रदेश में हो रहा है, गुजरात में हो रहा है, साथ ही साथ आंध्र प्रदेश है, केरल है, महाराष्ट्र है, हर जगह आंदोलन हो रहा था। अब इस आंदोलन की खबर गांधी जी तक इन पत्रों के माध्यम से ही पहुंचाई जाती थी। उनको नॉलेज दी जाती कि भाई आंदोलन कहाँ तक पहुंचा, क्या हो रहा है, या किसी में कोई बाधा उत्पन्न हो रही है, उन सब चीज़ों के लिए। अब इसके अलावा बहुत से लोग ऐसे भी होते थे जिन्हें तकलीफें होती थी अंग्रेजी सरकार के द्वारा, जो बहुत ही गंभीर भी होती थी, तो उनको भी पत्र, वो उनके भी पत्र आते थे गांधी जी को चीज़ें बताने के लिए। इसके अलावा विभिन्न प्रकार की वो पत्रिकाओं को का संचालन करते थे, तो पत्रिकाओं के बारे में जो खबरें आना है, सब करना है, इनको विभिन्न विभिन्न प्रांतों से बहुत से लोगों के पत्र आते थे ताकि वो उसे किसमें, समाचार पत्र में भी छाप सके। तो इस तरीके से ये तरह तरह के पत्र उनके पास आया करते थे। प्रश्न संख्या सात है, महादेव भाई ने वकालत किसके साथ पढ़ी या पेशा उन्होंने क्यों छोड़ दिया? भाई उन्होंने जो है वो वकालत पढ़ी, जो उनके बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे नरहई भाई, उनके साथ उन्होंने वकालत पढ़ी थी और बाद में उन्होंने ये छोड़ दी थी। अब क्यों छोड़ी थी आपको ये बताना है। महादेव भाई ने महादेव भाई ने नरहई भाई के साथ वकालत पढ़ी, लेकिन वकालत का यह पेशा स्याह को सफेद तथा सफेद को स्याह करने के लिए ज्यादा प्रसिद्ध है। महादेव भाई झूठ का साथ नहीं देना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने यह पेशा छोड़ दिया। साहित्य और संस्कार के साथ भी इनका कोई संबंध नहीं रहता था। अब महादेव भाई जो हैं वो क्या थे, गांधी जी के साथ रहते थे। तो जाहिर सी बात है अगर वो गांधी जी से के साथ आकर मिले और उनके साथ रह रहे हैं तो उनकी विचारधारा में भी सत्यता उतनी ही है। अब वकालत के पेशे में क्या होता है, झूठ को सफ़ेद में लपेटिए, यानी कि झूठ को सच में लपेटिए और सच को झूठ में लपेट के पेश करिए और किसी भी तरीके से अपने जो है वो हमें केस जीतना होता है। ये चीज़ उनको बिल्कुल पसंद नहीं थी कि हम अपना ज़मीर गिरवी रख के ये सारे काम करें, इसलिए उन्होंने ये पेशा छोड़ दिया। अब चूंकि ये जो पेशा होता है इसमें हमारे साहित्य का कहीं पे भी टच नहीं होता, ठीक है ना, तो इस चीज़ को भी उन्हें, क्योंकि वो खुद एक साहित्य प्रेमी व्यक्ति थे, संस्कारी व्यक्ति थे, तो ये सारी चीज़ें कहीं भी उनको कानून की पढ़ाई में देखने को नहीं मिलती, कानून के पेशे में देखने को मिलती ही नहीं थी, इसलिए उन्होंने ये पेशे को छोड़ देना ही उचित समझा। प्रश्न संख्या आठ है, महादेव भाई की दिनचर्या संबंधी तथ्यों को अपने शब्दों में लिखिए। अब पाठ में उनका दिनचर्या पूरी बताई गई है, उसे आपको अपने शब्दों में लिखना है कि वो कैसे कैसे उनका दिन व्यतीत होता था। तो देखिए क्या है, लगातार चलने वाली यात्राओं, प्रत्येक स्टेशन पर दर्शनों के लिए एकत्रित जनता के विशाल समुदायों, सभाओं, मुलाकातों, बैठकों, चर्चाओं और बातचीत के बीच वे स्वयं कब खाते, कब नहाते, कब सोते या कब अपने दैनिक निजी कार्य निपटाते, किसी को भी इसका कुछ पता नहीं चलता। वे एक घंटे में चार घंटे का काम निपटा देते। काम में रात और दिन के बीच कोई अंतर ना रहता था। वे सूत भी बहुत सुंदर काटते थे। इतनी सारी व्यवस्थताओं, व्यस्तताओं के बीच भी वे सूत काटने से कभी नहीं चूकते थे। तो महादेव देसाई जी की दिनचर्या क्या होती थी ये कोई जान ही नहीं पाता था, क्योंकि लगातार कुछ ना कुछ उनके साथ होता रहता। मतलब आप मानिए यात्राएं कर रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं, रैलियों को संबोधित कर रहे हैं काम, तो उस बीच उनका नहाना खाना सोना कब होता था किसी को पता नहीं चलता था। और इन सब के बावजूद एक उनका प्रिय काम था सूत काटना, और वो भी वो बड़े अच्छे से कर लेते थे। तो ये लोग, काफ़ी लोग सोचते थे कि भाई ये कब खाते हैं, कब सोते हैं, कब नहाते हैं। भाई एक शरीर है, इसको भी रेस्ट चाहिए ना। वो किस वक्त सो रहे हैं किसी को नहीं पता, कब खा रहे नहीं पता, कब नहा रहे नहीं पता। भाई ये दैनिक कार्य तो हमें करने ही करने हैं ना, तो वो दैनिक कार्य कब निपटा लेते थे किसी को कोई भी अंदाज़ा नहीं होता था। प्रश्न संख्या नौ है, गांधी जी से मिलने के बाद महादेव जी को साहित्यिक लेखन का समय क्यों नहीं मिला? अब चूंकि वो गांधी जी के निजी सचिव बन गए थे, तो गांधी जी के भाई गांधी जी खुद अपने इतने ज़्यादा व्यस्त व्यक्तित्व, तो अब उनका काम जो है पहले किससे होकर गुजरता था, महादेव देसाई से होकर गुजरता था। तो इस कारण ऐसा होता था कि जो है वो पूरा दिन व्यस्त रहते थे, इसलिए उनका जो एक प्रिय काम था साहित्य से संबंध, वो कहीं ना कहीं उनसे छूट गया था।
गांधी जी के संपर्क में आने के बाद महादेव जी का जीवन इतना व्यस्त हो गया कि उन्हें निजी कामों के लिए समय न मिल पाता था। वे सदा मुलाकातियों तथा समाचार पत्रों के बीच ही घिरे रहने लगे थे। वे घमासान लड़ाइयों, आंदोलनों और समाचार पत्रों की चर्चाओं के भीड़ भरे प्रसंगों के बीच केवल साहित्यिक गतिविधियों के लिए उन्हें कभी समय नहीं मिला। तो अब मैंने जैसे आपको बताया कि वो गांधी जी के कार्य, क्योंकि आंदोलन हो रहा है, कहीं ये सारी चीज़ें हो रही थी, इनका निजी काम, लोग उनसे मिलने आते थे, पत्राचार, क्योंकि पत्र जो होते थे वो महादेव देसाई ही उनका जवाब दिया करते थे, समाचार पत्रों का भी देखरेख का काम इन पर था। तो वो इतना ज़्यादा व्यस्त हो गए थे, जो उनका साहित्य से जो जुड़ाव था, वो जो साहित्य लेखन किया करते थे, वो कहीं ना कहीं बंद हो गया था या छूट गया था। प्रश्न संख्या दस है, महादेव भाई के संपर्क में आने वाले लोगों को क्या मिलता था? अब महादेव भाई से जो लोग भी मिलते थे, उनसे बातें करते थे, उसके जवाब में उनको क्या बात, क्या मिलता था? महादेव भाई के संपर्क में आने आने वाले लोगों में उनकी निर्मल प्रतिभा चंद्र शुक्र की प्रभा के साथ दूधो नहला देती थी। उनमें उनमें सराबर होने वाले के मन में उनकी इस मोहिनी का नशा कई कई दिन तक उतर, उतराता, उतरता नहीं था। उनके संपर्क में आने वाले लोगों के लिए वे गाद के समान थे, अतः उन्हें ठेस या ठोकर नहीं लगती थी। उनको खुरदुरी मिट्टी या कंकरी ये भी नहीं चुभती थी। उन्हें किसी भी प्रकार के कष्टों का अनुभव नहीं होता था। अब देखिए, बड़ा अच्छा सुंदर सा, अब इसको उन्होंने दो तरीकों से समझाया है। एक है गाद, यहाँ पर एक जो शब्द दिया है गाद, और दूसरा है वो शुक्र चंद्र की प्रभा। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम आपको समझाते हैं। पहला आप समझिए ये शुक्र चंद्र की प्रभा। महादेव भाई से जब कोई व्यक्ति मिलने आता था तो क्या होता, मैंने बताया ना, वो शुक्र तारे के समान थे और चंद्र कौन थे? गांधी जी। <coughs> सॉरी। तो जब उनसे मिलने के लिए कोई आता था तो उनके व्यक्तित्व का असर उस व्यक्ति पर इतना पड़ता था कि वो व्यक्ति तीन तीन चार चार दिन तक उनके बारे में ही सोचता रहता था। उनके व्यक्तित्व के से इतना ज़्यादा वो इम्प्रेस हो जाता था। तो इसलिए उनको बोला है कि चंद्र शुक्र की प्रभा से दूधों नहला देती थी, यानी कि उनके व्यक्तित्व से लोग बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते थे। अब दूसरा उन्होंने एक वर्ड लिया है गाद। गाद का मतलब क्या होता है समझिए, जो कीचड़ होता है, आप लोगों ने कीचड़ देखा होगा ना, तो कीचड़ में भी आपको कंकड़ मिलेगा, कहीं पे पानी बहुत गीला मिलेगा, सब कुछ ऐसा होता है ना। लेकिन गाद जो होती है वो बहुत चिकनी होती है, उसमें किसी भी प्रकार का कंकड़ नहीं होता। आप किसी भी नदी की तलहटी में आप अगर जाओगे तो वहाँ पे वो गाद आपको मिलेगी, या तालाब की तलहटी में वो मिट्टी बहुत चिकनी होती है, बहुत चिकनी होती है, इसमें किसी तरह का कोई कंकड़ नहीं होता, कोई कचरा नहीं होता। तो उसी तरीके से उन्होंने बताया कि जब कोई व्यक्ति उनसे मिलने के लिए आता था तो उन, उस व्यक्ति की सारी समस्याओं का हल हो जाया करता था, उसे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होती थी, उसको जो भी परेशानी लेकर आया वो सभी हल हो गया। इसीलिए उन्होंने बोला ना, मिट्टी या कंकरी नहीं चुभती थी, तो वो गाद इतनी चिकनी होती थी, यानी कि उनका व्यक्तित्व ऐसा था कि वो दूसरे की सभी परेशानियों का हल निकाल दिया करते थे और सामने वाला व्यक्ति जो उनसे मिलने के लिए आ रहा है उसे किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या नहीं रह जाती थी। प्रश्न संख्या दस ग्यारह है, महादेव भाई को कैसी ईश्वरीय देन मिली थी? अब आपको बताना है, उनकी राइटिंग बहुत अच्छी थी ना, तो वो सारी चीज, इसके अलावा भी उनको कई और चीजें थी, तो वो चीज आपको यहाँ बतानी है। देखिए क्या है, महादेव भाई को उत्कृष्ट कोटि की शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा और मनोहारी लेखन शैली से संबंधित विशिष्ट ईश्वरीय देन प्राप्त थी। यानी कि यहाँ पर अब इसको थोड़ा टफ लैंग्वेज में आपको इजी कर देती हूँ। उत्कृष्ट कोटि की शिष्ट यानी कि बहुत ही अच्छे संस्कार और व्यवहार वाले व्यक्ति थे और वही व्यवहार उनकी राइटिंग में झलकता था। जो हम लोग बोलते हैं ना, हमारी हैंड राइटिंग जो है वो कहीं ना कहीं हमारे व्यक्तित्व को दर्शाती है। अब वो जैसे व्यक्ति थे उनकी हैंडराइटिंग भी उतनी ही शिष्ट और सुंदर थी। गांधी जी से मिलने से पहले उन्होंने साहित्यिक क्षेत्र में अनुवाद के कार्य किए थे। बाद में उन्होंने उनकी आत्मकथा का अंग्रेजी अनुवाद भी किया था। किनकी? गांधी जी की आत्मकथा का अंग्रेजी अनुवाद भी किया था। विशिष्ट लेखन शैली उन्हें ईश्वरीय देन के रूप में मिली थी, किंतु साहित्यिक क्षेत्र में समय के अभाव के फलस्वरूप इनका उपयोग वे नहीं कर पाते थे। तो जहां उनकी राइटिंग अच्छी थी, उनकी शैली भी बड़ी अच्छी थी। ठीक है, शैली का मतलब होता है जो लिखने हम आ, कोई भी चीज़, हमारे जो विचार हैं, जो चीज़ें हैं, उनको हम कितने अच्छे शब्दों में डिलीवर कर पा रहे हैं, तो वो जो उनके अंदर क्वालिटी थी वो बहुत ही अच्छी थी। अब चूंकि जब से वो गांधी जी के संपर्क में आए तो वो इतने ज़्यादा व्यस्त हो गए कि उनको अपने उस साहित्यिक लेखन के लिए समय ही नहीं मिल पाता था। तो वो जो उनका उत्कृष्ट ईश्वरीय देन थी तो वो कहीं ना कहीं काफ़ी कम हो गई थी। प्रश्न संख्या बारह है, गांधी जी और महादेव जी के संबंधों पर प्रकाश डालिए। जैसे हमने बताया गांधी जी के निजी सचिव थे महादेव भाई, तो बहुत ही नज़दीकी संबंध था, हर एक चीज़ के बारे में जानना समझना सभी कुछ उनके साथ था। देखिए, महादेव जी का समूचा जीवन और उनके सारे काम काज गांधी जी में एक रूप होकर इस तरह गुथ गए थे कि गांधी जी से अलग करके अकेले में उनकी कल्पना नहीं की जा सकती थी। वे गांधी जी के प्रति निष्ठा भाव के कारण ही वर्धा की असहाय गर्मी में रोज सुबह पैदल चलकर सेवाग्राम पहुंचते थे और दिन भर काम करके शाम को वापस भी पैदल ही जाते थे। तो ये तो चलना जो होता था ये 11 मील प्रतिदिन होता था। महादेव जी की मृत्यु गांधी जी के हृदय पर गहरी चोट थी। तो जब से महादेव जी गांधी जी के संपर्क में आए तो दोनों लोग आपस में इतना ज़्यादा डिपेंड हो, गांधी जी उनके ऊपर इतना ज़्यादा डिपेंड हो गए थे, उनके सभी कार्य उनके ऊपर ही थे। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि उनके सारे काम गांधी जी के जो हैं वो महादेव भाई करते थे और इससे हम गांधी जी को महादेव भाई से अलग होता कभी देख ही नहीं सकते थे कि ये लगता था कि दोनों एक ही व्यक्तित्व है, एक ही में रमे हुए लोग हैं। और जब उनकी मृत्यु हुई ये महादेव भाई की, तो इस चीज़ का उनको बहुत आघात लगा था गांधी जी को, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके जीवन का एक अभिन्न हिस्सा उनसे अलग हो गया था। प्रश्न संख्या तेरह है, गांधी जी के जीवन में महादेव जी का क्या स्थान था? अब क्या स्थान था उन्होंने ले रखा था, तो जाहिर सी बात है महत्वपूर्ण स्थान ही था। गांधी जी के जीवन में महादेव भाई का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान था। वे गांधी जी के हृदय में रच बस गए थे। उनकी मृत्यु के पश्चात भी गांधी जी उन्हें भूल नहीं पाए। जीवित रहते हुए महादेव भाई ने गांधी जी द्वारा प्रदत्त सभी कार्यों को पूरी निष्ठा के साथ किया। महादेव भाई का गांधी जी पर इतना गहरा प्रभाव था कि उनकी मृत्यु के बाद भी गांधी जी के मुंह से अनायास उनका नाम निकल जाता था। ऐसा स्थान था भाई, जब तक वो जीवित थे तब तक तो सारी चीजें साथ साथ चल रही थी, मतलब अब सब पूरी तरीके से गांधी जी उन पर डिपेंड थे। लेकिन जब उनकी मृत्यु हो गई तो वो अपने आप को इतना अकेला महसूस करने लगे कि कहते हैं ना कि हमारा एक सहारा चला गया। तो वही चीज़ गांधी जी भी महसूस करते थे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों की जिम्मेदारी उन्होंने महादेव जी ने अपने ऊपर ले रखी थी और जिनका गांधी जी को आभास तक नहीं था। और उनके जाने के बाद क्या हुआ कि उन वो जब वो नहीं भी थे तो भी उनके मुंह से महादेव भाई का ही नाम निकलता था अपने कामों को पूरा करने के लिए। तो ये बताता है कि किस तरीके से वो दोनों आपस में जुड़े हुए थे। हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्या महादेव भाई के अध्ययन एवं लेखन की प्रवृत्ति पर प्रकाश डालिए। अब वो लिखते बहुत अच्छा थे क्योंकि वो साहित्यिक लेखन भी कर रहे थे, तो उनकी शैली अच्छी थी, उनकी राइटिंग अच्छी थी, लेखन कार्य सभी उनका अच्छा था। तो उसी के बारे में जो पार्ट में दिया गया है हमें उसे डिटेल में यहाँ बताना है। अब ये प्रश्न जो है ये दीर्घ उत्तरीय जाएगा, तो बहुत ध्यान से इसको देखिएगा कि क्या है। महादेव भाई साहित्यिक पुस्तकों की तरह ही राजनीतिक विचारों और परिघटनाओं से संबंधित जानकारी देने वाली पुस्तकें भी पढ़ते थे। तो सिर्फ ये नहीं है कि वो साहित्य से संबंधित ही चीजें पढ़ रहे हैं, उनका इंटरेस्ट राजनीति से भी था, उनका जो है वो आसपास घट रही घटनाओं का भी से भी था, जो पहले घट चुकी या जो अब घट रही हैं उन सभी से।
तो वो ऐसी पुस्तकें पढ़ा करते थे। भारत से संबंधित देश विदेश की समकालीन राजनीतिक गतिविधियों और चर्चाओं की नई से नई जानकारी उनके पास मिल जाती थी। तो जिस समय भारत में, समकालीन का मतलब होता है इस समय हमारे आसपास जो चीज़ें घट रही हैं, सिर्फ देश में ही नहीं देश विदेश में भी जो चीज़ें घट रही थी उन सभी की नॉलेज वो बहुत अच्छी तरीके से रखते थे। सभाओं में, कमेटियों की बैठकों में या दौड़ती रेलगाड़ियों के डिब्बों के ऊपर की बर्थ पर बैठकर ठूस ठूस कर भरे अपने बड़े बड़े झोलों में रखे नए नए समाचार पत्र, मासिक पत्र तथा पुस्तकें पढ़ते रहते तथा यंग इंडिया और नवजीवन के लिए लेख लिखते रहते। अब ये था कि भाई जैसे हम लोग ट्रैवल करते हैं तो हम लोग बाहर का नज़ारा ले रहे हैं, सब कुछ ले रहे हैं, लेकिन नहीं, उनको पढ़ने का बहुत शौक था। तो उनके थैलों में बहुत समाचार पत्र और पुस्तकें रहती थी, वो बस उसको पढ़ते रहते थे और नॉलेज गेन करते रहते थे। और उन सभी को लेकर वो जो उनकी साप्ताहिक पुस्तकें पत्रिकाएं थी उनमें लेख भी लिखा करते थे। यंग इंडिया और नवजीवन में वो लेख भी लिखा करते थे। महादेव भाई अपनी विशिष्ट शैली में इतनी शुद्ध और सटीक टिप्पणी करते थे कि लोग उनकी टिप्पणियों से अपने लेखन में सुधार किया करते थे। यानी कि लोग उनको, उनकी टिप्पणियों को, जो उनके लेख थे उनको देखकर वो अपने लेखन कार्य में सुधार लाया करते थे कि हाँ हम भी ऐसा कर सकते हैं। तो एक तरीके से वो जो लेखन कार्य करने वाले लोग हैं, जो नया नया लिखना सीखते हैं, वो उनके, उनको बहुत ज़्यादा इंस्पायर करते थे। प्रथम श्रेणी की शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा और मनोहारी लेखन शैली संबंधी ईश्वरीय देन महादेव जी को प्राप्त थी। तो यानी कि ईश्वर की जो कृपा थी लिखने की, उनकी शैली, उनकी सोच, उनके शब्दों का चयन, वो जो था उनका वो बहुत ही अच्छा था, जो ईश्वर की कृपा से उन्हें प्राप्त था। यद्यपि गांधी जी के पास पहुंचने के बाद घमासान लड़ाइयों, आंदोलनों और समाचार पत्रों की चर्चाओं की भीड़ और प्रसंगों के बीच साहित्यिक गतिविधियों के लिए उन्हें कभी समय न मिला। तो जब से वो गांधी जी के संपर्क में आए तब से वो इतना ज़्यादा व्यस्त हो गए, जो राजनीतिक लड़ाइयाँ थी, व्यस्तता था इतना ज़्यादा कि उनका जो साहित्यिक लेखन जो वो करते थे इतना अच्छा विशिष्ट शैली में, वो कहीं ना कहीं बंद हो गया था। फिर भी गांधी जी की आत्मकथा सत्य के प्रयोग का अंग्रेजी अनुवाद उन्होंने किया, जो नवजीवन में प्रकाशित होने वाले मूल गुजराती की तरह हर हफ्ते यंग इंडिया में छपता था। तो अब याद इतना व्यस्त होने के बावजूद भी उन्होंने गांधी जी की जो आत्मकथा थी, क्या नाम था उसका, सत्य, अ, सत्य के प्रयोग, उस का उन्होंने अंग्रेजी अनुवाद किया, जिसकी प्रतियां यंग इंडिया में भी, नवजीवन और यंग इंडिया में भी छपा करती थी। तो ये उनकी विशिष्ट लेखन शैली थी जिसके बारे में हमने बताया। अब आ जाते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह पर। महादेव भाई देसाई अपनी लेखनी की विशेषता के कारण शीघ्र ही अत्यंत लोकप्रिय हो गए, स्पष्ट कीजिए। अब वहां पर उनका लेखन शैली तो बहुत विशिष्ट थी, ये हमने बता दी। अब इसी की वजह से वो बहुत प्रसिद्ध भी हुए। लोग क्या करते थे, उनकी लेखन शैली से को से अपने आप को कंपेयर करते थे कि हम अपनी लेखन शैली में क्या सुधार ला सकते हैं। उनसे जो है सजेशन लिया करते थे लोग लेखन के बारे में। तो ये महादेव जी की कलम से अनेक लेख, टिप्पणियां, पत्र, गांधी जी के व्याख्यान, प्रार्थना, प्रवचन, मुलाकात तथा वार्तालापों पर लिखी गई टिप्पणियां, सब कुछ फुल स्केप के चौक चौथाई आकार वाली मोटी अभ्यास पुस्तकों में सुंदर लिखावट के साथ जेट जैसी गति से लिख, लिखे जाते थे। वे शॉर्ट हैंड नहीं जानते थे। तो मतलब उनकी राइटिंग स्पीड बहुत अच्छी थी। ये सारी चीज़ें जेट स्पीड से लिखते थे, यानी कि वो बहुत तेज लेते। शॉर्ट हैंड्स में होता है ना कि हम बहुत सारे वर्ड्स को जो है कीवर्ड्स में बदल देते हैं, नहीं, वो शॉर्ट हैंड्स में नहीं लिखते थे, वो हर एक चीज़ डिटेल में लिखते थे और उनकी जो स्पीड थी लिखने की वो बहुत ही तेज थी, इसीलिए उसको क्या बोला गया, जेट जैसी गति। क्यों? क्योंकि वो इन सारी उनको लिखने के लिए बहुत कुछ होता था, अगर वो धीमे लिखेंगे तो ये सारी चीज़ें नहीं हो पाएंगी, तो उनकी जो स्पीड थी वो बहुत अच्छी थी। विभिन्न क्षेत्रों तथा विभिन्न स्थानों में गांधी जी से मिलने को वो आए आगंतुक अपनी मुलाकात की चर्चाओं को शॉर्ट हैंड में लिखा करते थे, किंतु महादेव भाई एक कोने में बैठकर ही सारी चर्चाओं का वृत्तांत लंबे लेख में उतार देते थे, जो अचूक था। अब क्या था, जब गांधी जी से मिलने के लिए बहुत सारे लोग आते थे तो चर्चाएं होती थी, सिर्फ महादेव भाई उन सारी चीज़ों को नहीं लिख रहे होते थे, इसके अलावा कई और लोग भी लिख रहे होते थे। तो वो जो लोग थे वो लिखने के लिए शॉर्ट हैंड का इस्तेमाल करते थे, लेकिन यहाँ पर महादेव भाई जो हैं हर एक चीज़ का पूरे डिटेल में, उतनी जितनी डिटेल में जितनी देर में वो सभी शॉर्ट हैंड में पूरा वृत्तांत लिखा करते थे, महादेव भाई वही चीज़ों को पूरे डिटेल में अच्छे से लिख दिया करते थे। इनमें त्रुटियों की कोई गुंजाइश नहीं होती थी। ऐसा नहीं है कि वो जल्दी लिख रहे हैं तो गलतियां होंगी, उसमें गलतियां होती ही नहीं थी। शॉर्ट हैंड को देख जब गांधी जी कहते कि महादेव के लिखे नोट में थोड़ा मिलान कर लेना, तो लोग दांतों तले उंगली दबा लेते थे। अपनी इसी विशेषता के कारण महादेव देसाई लोकप्रिय हो गए थे। अब देखिए, कुछ लोग शॉर्ट हैंड लिख रहे थे, कुछ लोग और महादेव भाई डिटेल में लिख रहे थे। अब जब ये मुलाकातें खत्म हो गई तो उसके बाद सब अपने अपने व्याख्यान जो है जो लिखा गया वो किसको दिखाते थे, गांधी जी को दिखाते थे। अब गांधी जी जब ये शॉर्ट हैंड राइटर्स की जो को पढ़ते थे वो बोलते थे कि नहीं, आप अपने लिखान को देसाई भाई के लेखन लिखान से लेखन से मैच कर लीजिए। तो लोगों को लगता था अरे भाई ये कैसे हो सकता है, उतना समय उनको भी लिखा मिला, उतना समय हमें भी मिला, वो ज़्यादा सटीक लिख पा रहे हैं। तो मतलब लोगों को ताज आश्चर्य होता था, दांतों तले उंगली दबा लेना मतलब उनको बड़ा आश्चर्य होता था कि देसाई भाई इतना अच्छा लिख लिया करते हैं।
लुई फिशर और गुंथर के समान निपुण लेखक भी उनकी टिप्पणियों का मिलान महादेव की टिप्पणियों के साथ करके उन्हें सुधारे बिना गांधी जी के पास ले जाने से हिचकते थे। देखिए, इतने फेमस राइटर लुई फिशर और गुंथर जो हैं, जो अपनी टिप्पणियां लिखा करते थे, तो पहले वो महादेव जी की टिप्पणियों से मिलान किया करते थे, फिर उसके बाद जाके गांधी जी को दिखाया करते थे। तो ये बताता है कि देसाई भाई जो हैं वो बहुत ही निपुण लेखक थे। उनकी लेखन शैली हो, उनके लिखने की स्पीड हो, उनकी राइटिंग हो, सभी कुछ एकदम बहुत अच्छा था। तो इस प्रश्न के साथ हमारा ये जो पार्ट था शुक्र तारे के समान, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए हैं। तो ध्यान रखिएगा, क्वेश्चंस तो बहुत तरह के पूछे जा सकते हैं, मगर आंसर फ्रेम करना आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट की जितनी भी हर चैप्टर हम आपको करा रहे हैं, ये इसीलिए से है कि आप आंसर्स को अच्छे से फ्रेम करना सीख जाएं। क्वेश्चन समझ लीजिए, उसके बाद आंसर कहीं का भी हो आपको लिखने में कभी कोई परेशानी नहीं आएगी। और आंसर बनाने से पहले चैप्टर की अच्छी नॉलेज होना ज़रूरी है। तो बस हमने चैप्टर पढ़ लिया, सब कुछ अच्छे से पढ़ लिया, तो कहीं से भी कोई आंसर क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछ लिया जाए, शॉर्ट हो, वेरी शॉर्ट हो, आपका लॉन्ग हो, आपका बहुविकल्पी हो, आप हर तरीके से उसका आंसर दे सकते हो, ठीक है ना। तो जब भी कोई चैप्टर आपके लिए टेस्ट या एग्जाम में आए तो उन्हें अच्छे से पढ़िएगा ज़रूर। Thank you for watching, bye bye.